नमस्कार दोस्तों, जैसे कि प्रदेश में आपके गांव क्षेत्र में तेरह चौदह रुपये ऐसे करके बहुत कम रेटों पे लोग धान की खरीदारी कर रहे हैं। ऐसे में सरकार आपको एक उचित रेट पे धान खरीदना चाह रही है। यहाँ पे खरीदती भी है, लेकिन जानकारी के अभाव में बहुत कम लोग ही बेच पाते हैं। इसमें उन्नीस सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से, यानी कि साढ़े उन्नीस रुपये किलो के हिसाब से आपसे खरीद रही है। इसके लिए कुछ प्रक्रिया है, सारी बातें आपको ऑनलाइन कैसे करना है पूरी हम बता देंगे इसमें। यहाँ पे इस न्यूज़ के माध्यम से थोड़ी पढ़ ले तो यहाँ पे वही बात लिखी गई है कि आपको मिनिमम उन्नीस सौ चालीस के रेट से मिले जाएंगे और हेवी क्वालिटी के यदि होंगे तो वो आपके वही उन्नीस सौ साठ रुपये के ए ग्रेड वाले धान खरीदे जाएंगे। ऐसे करके पूरी डिटेल्स दी गई है। यहाँ पे सरकार की तरफ से कुछ सख्ती भी उठाई गई है। इसमें यदि आपको किसी भी तरह की दिक्कत परेशानी होती है तो एक और न्यूज़ प्रिंट आपको यहाँ पे दिखा देते हैं कि धान खरीद की शिकायतों के समाधान के लिए कॉल सेंटर की सख्ती से शुरुआत की गई है। आप 24 आवर कॉल्स कर सकते हैं। वो नंबर आपको यहाँ पे दिख रहा है one eight double zero one eight double zero double one zero. यहाँ पे नंबर को एक बार और दिखा दे आपको। यहाँ पे आप नंबर को देख सकते हैं, ये है टोल फ्री नंबर। आप इसमें कभी भी कॉल करके शिकायत कर सकते हैं। आप अपने pacs के माध्यम से अपने धान को कम से कम उन्नीस सौ चालीस और अधिक से अधिक उन्नीस सौ साठ रुपये के रेट में बेच सकते हैं। तो इसके लिए क्या प्रक्रिया, कैसे ऑनलाइन करना होगा, उसकी एक झलक आपको बहुत ही आसान है इसको करना। यहाँ पे देख सकते हैं दो प्रकार के किसान, एक रैयत किसान होते हैं जिनका अपना ज़मीन होता है, अपना खेती बाड़ी होता है, वो मैक्सिमम ढाई सौ क्विंटल तक बेच सकते हैं। और एक होते हैं बटाई लेके, यानी कि गैर रैयत किसान होते हैं, वो मैक्सिमम सौ क्विंटल तक बेच सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे देखते हैं ऑनलाइन की प्रक्रिया कैसे करनी होती है। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप में गूगल में जाके सर्च करना है DBT bihar। जी हाँ, वही साइट है, वहाँ पे ही अब आपको किसी साइट को खोजने की ज़रूरत नहीं है। जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट bihar सरकार की जो साइट है D B T agriculture dot bihar dot G O V dot in, first में ही गूगल आपको लिंक खोज के दे दिया है। इस पर जाएंगे, किसान रजिस्ट्रेशन आपको यहीं से होता है, सारी काम आपकी किसान वाली मैक्सिमम यहीं से होती है जो आपको पता है। इस तरह का कुछ इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, खरीफ dhan adhiprapti दो हज़ार इक्कीस से बाईस, यहाँ पे आवेदन करें पे क्लिक करके आप आवेदन कर सकते हैं और अपना धान आसानी से बेच सकते हैं। जो कि यहाँ पे पूरी स्टेप आपको नीचे में इंट्रोडक्शन में दिया गया है कि इससे पहले आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। जैसे कि आवेदन देने के लिए ओटीपी उनके पंजीकृत मोबाइल नंबर पे भेजा जाएगा, जो आवेदन के लिए आवश्यक एवं गोपनीय है। कृपया एक ही मोबाइल संख्या का प्राप्त करें। यहाँ पे किसान रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए, यदि नहीं हुआ है तो यहाँ पे जाके क्लिक कर ले। कोई त्रुटि हुई तो यहाँ से कर ले। यानी सारी बात ओवरऑल की आपके पास पहले से किसान रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। जैसे कि आपको पता है किसान रजिस्ट्रेशन करने के लिए भी आपको DBT वाली ये साइट पे ही एक पंजीकरण की आती है, वहाँ पे पंजीकरण करे पे जाके आप पंजीकरण कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे इस फॉर्म को भरने के लिए आपको इस बॉक्स में आप अपना पंजीकरण संख्या दर्ज कर सकते हैं। जैसे कि आपको इसका पंजीकरण संख्या यदि मालूम भी नहीं है तो आप आसानी से इस होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद में पंजीकरण वाले सेक्शन में पंजीकरण जाने पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिकॉर्ड खोजे में ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे कि आप आधार नंबर से या फिर मोबाइल नंबर से खोजना चाहते हैं। मोबाइल नंबर पे आप क्लिक करेंगे, सर्च करेंगे, आपका पंजीकरण संख्या आपके सामने आसानी से आ जाएगा। उसके बाद में आप आवेदन करने के लिए इसमें पंजीकरण संख्या को एंटर करके और यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपका डिटेल्स यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। और उस डिटेल्स में आपको बस अपना बैंक खाता के विवरण में आपका सब सेलेक्ट रहेगा। बैंक खाता आपको यहाँ पे भर देना है, अकाउंट नंबर। उसके बाद में क्या आपका बैंक खाता आधार से लिंक है, इसको होना ज़रूरी है, आप हाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप कहाँ पे धान बेचना चाहते हैं, pacs में या फिर व्यापार मंडल में, तो pacs में ही आपको सुविधाजनक रहेगा, तो आप pacs में बाय डिफ़ॉल्ट रहने देंगे। किसान का प्रकार आप सेलेक्ट कर लेंगे, रैयत किसान है या फिर गैर रैयत किसान है। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद में आपको अपना आधार विवरण यानी कि आधार के अतिरिक्त एक और पहचान संख्या देना होगा, जिसमें किसान क्रेडिट कार्ड, मतदाता फोटो पहचान संख्या, राज्य सरकार द्वारा निर्गत card, PAN card, ration card, MNREGA card, जो भी आप कार्ड सेलेक्ट करेंगे उसका पहचान संख्या इस बॉक्स में फिल करेंगे। उसके बाद में राजस्व भूमि सुधार विभाग के अभिलेखा दर्ज सूचना, यहाँ पे आप अपने भूमि के बारे में कुछ विवरण देंगे। राजस्व का जिला सेलेक्ट करेंगे, अंचल सेलेक्ट करेंगे, हल्का मौजा, बस एड्रेस आप अपना दे देंगे यहाँ पे पूरा। और उसके बाद में आप जमाबंदी पंजीकरण संख्या और जमाबंदी पृष्ठ संख्या, ये दोनों आप आसानी से डाल डाल के या फिर आप ज़मीन का विवरण खोजे पे जाके भी आप नक्शा द्वारा खोज के यहाँ पे फिल करके यहाँ पे कैप्चा पे क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। दोस्तों ये तो मात्र एक इन्फॉर्मेशन वीडियो थी जिसमें आपको एक इम्पोर्टेंट डेट याद रखना जरूरी था। जैसे एक नवंबर से ये खरीदारी शुरू हो चुकी है, परंतु सभी ज़िलों में इसकी खरीदारी अभी नहीं हुई है। इसमें कुछ ज़िलों है जैसे कोसी है, पूर्णिया प्रमंडल, ऐसे कुछ जैसे तिरहुत, दरभंगा, सारण, इसमें अभी खरीदारी शुरू हो चुकी है। बाकी 15 नवंबर से राज्य के सभी ज़िलों में धान की खरीदारी शुरू हो जाएगी। यहाँ पे आपका इम्पोर्टेंट डेट है 15 फरवरी तक, ये आप कर सकते हैं, आप रजिस्ट्रेशन करके अपनी धान को बेच सकते हैं। तो फिलहाल आज के वीडियो एक मात्र इन्फॉर्मेटिव वीडियो था। आपको इसमें इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी यदि चाहिए हो तो आपके कमेंट का इंतजार करेंगे। आप सभी लोगों के कमेंट के अनुसार नया वीडियो और एकदम से आपके मन के अनुसार वो वीडियो आएगा। फिलहाल इन्फॉर्मेशन था, विदा लेंगे इसी के साथ, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन जानकारी के साथ। तब तक के लिए लेंगे आपसे विदा। Take care, bye bye.